Hi guys, welcome to another episode of current affairs. आज की तारीख है 14 जनवरी 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनाकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपसे मैंने पहला क्वेश्चन पूछा था कि शशि कुमार मधुसूदन चित्रे का हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से जुड़े थे? तो इसका सही जवाब था विज्ञान या साइंस। और आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि कोविड नाइनटीन वैक्सीन प्रशासन के लिए गठित समिति के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था आर एस शर्मा। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। जनाग्रह सिटी गवर्नेंस अवार्ड्स में किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ राज्य यानी बेस्ट स्टेट अवार्ड का पुरस्कार जीता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, ओडिशा। तो ओडिशा ने जनाग्रह सिटी गवर्नेंस अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ राज्य और सर्वश्रेष्ठ नागरिक एजेंसी यानी सिविक एजेंसी का पुरस्कार हासिल किया है। इन पुरस्कारों की शुरुआत श्री वी रामचंद्रन की स्मृति यानी मेमोरी में की गई है, जो विकेंद्रीकरण यानी डिसेंट्रलाइजेशन के जनक माने जाते हैं। सरकार द्वारा शहरी संदर्भ में विकेंद्रीकरण को मान्यता देने के लिए इन पुरस्कारों को 5 श्रेणियों में बांटा गया है। 12 जनवरी 2021 को केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री यानी union minister for housing and urban affairs Hardeep Singh Puri द्वारा एक आभासी समारोह में पुरस्कार प्रदान किए गए। गुजरात ने सर्वश्रेष्ठ राज्य चुनाव आयोग यानी स्टेट इलेक्शन कमीशन और केरला ने सर्वश्रेष्ठ राज्य वित्त आयोग यानी स्टेट फाइनेंस कमीशन पुरस्कार जीता। इंदौर ने अपने पीपीपी आधारित एकीकृत ठोस अपशिष्ट प्रबंधन यानी इंटीग्रेटेड सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए सर्वश्रेष्ठ नगर पालिका श्रेणी का पुरस्कार यानी म्युनिसिपैलिटी कैटेगरी अवार्ड जीता है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो हाल ही में किस राज्य ने अपनी बिंदु सागर झील को साफ करने के लिए एक परियोजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है ओडिशा। बात करें यहाँ पर ओडिशा की तो इसके वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है सन टेम्पल कोणार्क, डैम्स और रिवर्स में आता है हीराकुंड डैम महानदी और Indravati dam Indravati. National parks में आता है Bhitarkanika national park, Simlipal national park. Famous lakes में आता है चिलिका लेक। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल और चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक। अगला क्वेश्चन देखो, किस सरकारी संस्था ने भारत का पहला प्राकृतिक पेंट विकसित किया है जिसे हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी Khadi and village industries commission. तो केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग यानी union minister for road transport and highways तथा एमएसएमई मंत्री श्री नितिन गडकरी ने खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा विकसित एक अभिनव पेंट लॉन्च किया। खादी प्राकृतिक पेंट नामक यह पेंट पर्यावरण अनुकूल यानी इको फ्रेंडली और विष रहित यानी नॉन टॉक्सिक है, जो फफूंद रोधी जीवाणु रोहित गुणों यानी एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज के साथ अपनी तरह का पहला उत्पाद है। यहाँ तस्वीर में देखिए, मुख्य घटक के रूप में गाय के गोबर पर आधारित यह पेंट किफायती और गंधहीन है, जिसे भारतीय मानक ब्यूरो यानी ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स द्वारा प्रमाणित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखो, the population myth Islam family planning and politics in India नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है option number C, S Y Qureshi. तो the population myth Islam family planning and politics in India नामक पुस्तक पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त यानी former chief election commissioner CEC S Y Qureshi द्वारा लिखी गई है। इसे हार्पर कॉलिंस इंडिया ने प्रकाशित किया है। यहाँ तस्वीर में देखिए, पुस्तक का विमोचन 15 फरवरी 2021 को किया जाएगा। पुस्तक धार्मिक दृष्टिकोण यानी रिलीजियस पर्सपेक्टिव से भारत की जनसांख्यिकी यानी इंडियाज डेमोग्राफिक्स का मूल्यांकन करती है और दो बुनियादी मिथकों को ध्वस्त करने का प्रयास करती है जो इस्लाम परिवार नियोजन के खिलाफ है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो हाल ही में किस मंत्रालय ने एक पुस्तक बिल्डिंग एंड आत्मनिर्भर भारत लॉन्च की है? तो इसका सही जवाब है रेल मंत्रालय। अगला क्वेश्चन देखो, चंद्रभागा बीच यानी समुद्र तट किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ओडिशा। तो ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने हाल ही में अधिकारियों को अधिक घरेलू और विदेशी पर्यटकों यानी डोमेस्टिक एंड फॉरेन टूरिस्ट्स को आकर्षित करने के लिए विश्व स्तरीय सुविधाओं के साथ चंद्रभागा और तलसारी बीच समुद्र तट विकसित करने के निर्देश दिए हैं। राज्य के पुरी बीच को हाल ही में ब्लू फ्लैग प्रमाणन मिला है। मुख्यमंत्री ने पुरी कोणार्क समुद्र तट में चंद्रभागा में एक किलोमीटर क्षेत्र विकसित करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने बालासोर जिले के तलसारी समुद्र तट पर 2.4 किलोमीटर के क्षेत्र को विकसित करने का भी इरादा किया। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो वो बीचेस जिनको सर्टिफिकेशन दिया गया है उनके नाम है शिवराजपुर इन गुजरात, घोगला इन दीव, कासरकोड और पदुबिद्री इन कर्नाटका, कापड़ इन केरला, ऋषिकोंडा इन आंध्र प्रदेश, गोल्डन इन ओडिशा और Radhanagar in Andaman and Nicobar islands. अगला क्वेश्चन देखो, किस मंत्रालय ने हाल ही में पांचवें राष्ट्रीय कायाकल्प पुरस्कार का उद्घाटन किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय यानी ministry of health and family welfare.
तो केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से श्री अश्विनी कुमार चौबे के साथ पांचवें राष्ट्रीय कायाकल्प पुरस्कार का उद्घाटन किया। सार्वजनिक और निजी स्वास्थ्य सुविधाओं यानी public and private health facilities को स्वच्छता के उच्च मानकों यानी हाई स्टैंडर्ड्स के लिए कायाकल्प पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यहाँ तस्वीर में देखिए, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार ने भारत में सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं में स्वच्छता सुनिश्चित करने के लिए 15 मई 2015 को एक राष्ट्रीय पहल कायाकल्प शुरू की थी। अगला क्वेश्चन देखो, केंद्र सरकार की फ्लैगशिप योजना प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ने हाल ही में अपने संचालन के डैश वर्ष पूरे किए हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी पांच। तो केंद्र सरकार की प्रमुख योजना प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पीएमएफबीवाई ने अपने संचालन के पांच साल सफलतापूर्वक पूरे किए हैं। यह योजना 13 जनवरी 2016 को शुरू की गई थी। इस योजना के तहत औसत बीमित राशि बढ़ाकर चालीस हजार सात सौ रुपये कर दी गई है, जो पहले प्रति हेक्टेयर पंद्रह हजार एक सौ रुपये थी। कृषि मंत्रालय के अनुसार इस योजना में साल भर में 5.5 करोड़ किसानों के आवेदन आते हैं। अब तक योजना के तहत नब्बे हजार करोड़ रुपए के दावों का भुगतान किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन देखो, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल बोर्ड की बैठकों के लिए बीसीसीआई के आधिकारिक प्रतिनिधि के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी जय शाह। तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी की बोर्ड बैठकों के लिए जय शाह को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के आधिकारिक प्रतिनिधि के रूप में नामित किया गया है। यहाँ आप तस्वीर में देखिए, शाह भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के सचिव यानी सेक्रेटरी हैं। वह बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली का स्थान लेंगे, जो इस समय आईसीसी बोर्ड में भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, लेकिन हाल ही में उन्हें दिल की बीमारी का सामना करना पड़ा। अगला क्वेश्चन देखो, हरियाणा सरकार ने किस शहर के पिपली गांव को विश्व स्तरीय पर्यटक केंद्र यानी वर्ल्ड क्लास टूरिस्ट हब के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी कुरुक्षेत्र। तो हरियाणा सरकार ने राज्य में पर्यटन को और अधिक बढ़ावा देने के लिए कुरुक्षेत्र के पिपली को एक विश्व स्तरीय टूरिस्ट हब के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया है। पिपली में सरस्वती सेतु पर विकसित किया जाने वाला टूरिस्ट हब देश विदेश के पर्यटकों को आकर्षित करेगा। यह हरियाणा को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मानचित्र पर एक अलग पहचान देगा।
पिपली में tourist hub Haryana Saraswati heritage development board द्वारा विकसित किया जाएगा। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो पावर सेक्टर में कौशल विकास के लिए भारत का पहला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो इसका सही जवाब है हरियाणा। बात करें यहाँ पर हरियाणा की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है कौशल्या डैम कौशल्या और Anangpur dam near Surajkund. National parks में आता है सुल्तानपुर नेशनल पार्क और कालेसर नेशनल पार्क। हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़, गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य और चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर। अगला क्वेश्चन देखो, संयुक्त राज्य अमेरिका ने हाल ही में किस देश को आतंकवाद के प्रायोजक देश यानी स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म के रूप में नामित किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, क्यूबा। तो अमेरिका ने हाल ही में क्यूबा को आतंकवाद के एक प्रायोजक देश के रूप में नामित किया है। वर्तमान में ईरान, सीरिया और उत्तर कोरिया यानी नॉर्थ कोरिया आतंकवाद के राज्य प्रायोजकों की सूची में शामिल है। हाल ही में सूडान को आतंकवाद के राज्य प्रायोजकों की सूची से हटा दिया गया था। अमेरिका उन देशों को सूचीबद्ध करता है जो बार-बार आतंकवाद के राज्य प्रायोजकों के तहत अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के कृत्यों के लिए समर्थन प्रदान करते हैं। इस सूची को पहली बार 1979 में जारी किया गया था। बात करें यहाँ पर क्यूबा की तो इसकी कैपिटल है हवाना, करेंसी है क्यूबन पेसो या क्यूबन कन्वर्टेबल पेसो। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य ने आभासी चेरी ब्लॉसम महोत्सव का उद्घाटन किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मणिपुर। तो हाल ही में मणिपुर के सेनापति जिले के माओ में एक वार्षिक चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल आयोजित किया गया। कोविड 19 के बीच इम्फाल में सीएम सचिवालय से मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने इसका ई उद्घाटन किया। यहाँ तस्वीर में देखिए और एक क्विक रिवीजन की बात करें तो मणिपुर हाल ही में शहरी स्थानीय निकाय सुधारों यानी अर्बन लोकल बॉडीज रिफॉर्म्स को पूरा करने वाला भारत का चौथा राज्य बन गया है। बात करें यहाँ पर मणिपुर की तो इसके फेमस फेस्टिवल्स में आता है शिरुई लिली फेस्टिवल और संगाई फेस्टिवल। नेशनल पार्क्स में आता है केबुल लमजाओ नेशनल पार्क और शिरुई नेशनल पार्क। मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल, गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला और सीएम है एन बीरेन सिंह। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो जनाग्रह सिटी गवर्नेंस अवार्ड्स में बेस्ट स्टेट अवार्ड उड़ीसा को दिया गया है। इंडियाज फर्स्ट प्राकृतिक paint Khadi and village industries commission ने लॉन्च किया है। The population myth, Islam, family planning and politics in India book S Y Qureshi द्वारा लिखी गई है। चंद्रभागा बीच ओडिशा में स्थित है। नेशनल कायाकल्प अवार्ड्स का उद्घाटन ministry of health and family welfare द्वारा किया गया है।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ने इस साल पांच साल पूरे कर लिए हैं। आईसीसी बोर्ड मीटिंग्स के रिप्रेजेंटेटिव बन गए हैं जय शाह। हरियाणा के कुरुक्षेत्र के पिपली विलेज को वर्ल्ड क्लास टूरिस्ट हब में डेवलप करने का निर्णय लिया गया है। State sponsor of terrorism list में क्यूबा का नाम जोड़ा गया है और मणिपुर में चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, the population myth, Islam, family planning and politics in India नामक पुस्तक किसने लिखी है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, जनाग्रह सिटी गवर्नेंस अवार्ड्स में किस राज्य ने सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार जीता है? इन क्वेश्चंस का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.